चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना न भूलें ताकि आपको नए वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। जय संतोषी माँ। दोस्तों, स्वागत है आपका। चलिए जानते हैं आज आपकी राशियां क्या कहती हैं और आपका दिन कैसा रहेगा। हम शुरुआत करते हैं आज के पंचांग से। 19 नवंबर 2024 मंगलवार, मार्गशीर्ष माह के कृष्ण पक्ष की चतुर्थी तिथि रात दो बजकर छप्पन मिनट तक रहेगी। इसके बाद पंचमी तिथि शुरू हो जाएगी। रोहिणी नक्षत्र पूरी रात रहेगा और अगले दिन तक चलेगा। इंद्र योग रात आठ बजकर इक्यावन मिनट तक रहेगा। उसके बाद वैधृति योग का आरंभ होगा। विष्टिकरण रात दो बजकर छप्पन मिनट तक रहेगा। इसके बाद बवकरण शुरू होगा। आज का राहुकाल यानी दिन का सबसे अशुभ समय दोपहर दो बजकर पचपन मिनट से चार बजकर सत्रह मिनट तक रहेगा। अभिजीत मुहूर्त यानी दिन का सबसे शुभ समय दोपहर ग्यारह बजकर पचास मिनट से बारह बजकर चौंतीस मिनट तक रहेगा। आज चंद्रमा वृषभ राशि में संचार करेंगे, जबकि सूर्य वृश्चिक राशि में स्थित रहेंगे। 19 नवंबर 2024 मंगलवार को आप आज अपने सारे काम आसानी से निपटाकर जीवन के दायरे को बड़ा कर सकते हैं। अपनी एकाग्रता बनाए रखें और अपनी सारी ऊर्जा उसी में लगा दें। ऐसा कुछ भी न कहें जो आपको भावनात्मक उलझन में डाल सके। बिजनेस का विस्तार संभव हो सकता है। आप पहले से ही खुले आउटलेट को नया रूप दे सकती हैं, लेकिन निजी मामले में हानि आपको अविश्वास महसूस करा सकती है। आपको चिंता हो सकती है कि दूसरे लोग आपसे कुछ छुपा रहे हैं। कड़ी मेहनत से काम करना जारी रखें, जोखिम भरे विकल्पों से बचें और आपको इसका पुरस्कृत किया जाएगा। अप्रत्याशित धन का कोई स्रोत आपको रीढ़ के मुद्दों को हल करने में मदद करेगा। आज आपकी आंतरिक ताकत बढ़ रही है, इसलिए यह समय है जब आप आध्यात्मिक कष्टों और अन्य परेशानियों का सामना कर सकते हैं। आज आप अकेला महसूस कर सकते हैं, लेकिन शांति, कल्पना और चिंतनशील मानसिक दृष्टिकोण आपके स्वास्थ्य के लिए लाभकारी हो सकते हैं। अपने दिल की सुनें और प्रयास करें, क्योंकि जो भी हम बोते हैं वही काटते हैं। आज का दिन करियर और कारोबार के मामलों में अनुकूल रहेगा। आपको कहीं से अचानक लाभ मिलेगा। नौकरी में आपके वरिष्ठ आपको नया काम सौंप सकते हैं। आपको किसी निकट संबंधी से सहयोग भी मिलेगा। वैवाहिक जीवन में प्रेम और सहयोग बना रहेगा। धर्म और कर्म में भी आपकी रुचि रहेगी। दिन की शुरुआत कमजोर हो सकती है, लेकिन आपको कुछ खास व्यक्तियों से मिलने का अवसर मिलेगा। आपकी आय बढ़ने से खुशी का कोई ठिकाना नहीं रहेगा। इनकम के स्रोत बढ़ने से आपको खुशी होगी और बिजनेस में आप कुछ मजबूत योजनाएं बनाएंगे जिससे आपकी साख बढ़ेगी।
आपको अपने जरूरी कागजातों पर पूरा ध्यान देने की आवश्यकता है। आप किसी विरोधी को अपने ऊपर हावी न होने दें। अनुभवी और प्रभावशाली लोगों के माध्यम से आपको नई जानकारियां मिलेंगी, जिन पर अमल करना आपको लाभ पहुंचाएगा। यदि कोई बाधा आए तो बातचीत के जरिए आप अपना काम निकलवाने में सक्षम रहेंगे। कोई रुकी हुई पेमेंट भी प्राप्त हो सकती है। किसी एक बात पर ध्यान केंद्रित करने से अन्य बातें समझना आपके लिए कठिन हो सकता है। काम में प्रगति पाने में वक्त लगेगा, इसलिए जिन बातों में बदलाव चाहते हैं उन पर अपना फोकस बढ़ाएं। सेहत से जुड़ी परेशानियां दूर होंगी और जीवन शैली में बदलाव करने की कोशिश करें। अपनी नकारात्मक आदतों को सुधारने की भी कोशिश करें। काम के साथ साथ नई स्किल्स भी सीखने की कोशिश करें। रिलेशनशिप ठीक रहेगा, लेकिन आपके स्वभाव में बढ़ रही जीत की वजह से पार्टनर को कुछ तकलीफ हो सकती है। थकान के कारण बदन दर्द की परेशानी हो सकती है, इसलिए अपना ख्याल रखें। आज का दिन अच्छा रहेगा। सुबह शुभ सूचना प्राप्त होगी। सरकारी कार्यों में लाभ होगा और पुराने निवेश से फायदा मिलेगा। व्यापार में मंदी रह सकती है, लेकिन कार्यस्थल पर सुखपूर्वक समय व्यतीत करेंगे। दाम्पत्य जीवन सुखमय रहेगा और विवादित मामलों में हल हो सकता है। अच्छे संपर्क से लाभ होगा, लेकिन विवादों से बचने की कोशिश करें। संतान से सुख प्राप्त होगा और आय में वृद्धि होगी। नए स्रोत से धन की प्राप्ति हो सकती है। दोपहर में नए व्यापारिक सौदे होंगे और प्रेम प्रस्ताव मिल सकता है। शाम के समय कार्य के प्रति ज्यादा लगाव रहेगा, उत्साह बढ़ा हुआ रहेगा, लेकिन आपको अतिरिक्त जिम्मेदारियां नहीं लेनी चाहिए। काम की अधिकता आपको शारीरिक रूप से थका सकती है और दीवानगी का एहसास भी हो सकता है। भाई बहनों के साथ आर्थिक समस्याओं को लेकर मतभेद उत्पन्न हो सकते हैं, इसलिए बहस करने की बजाय धैर्य रखना ज्यादा उचित रहेगा। अनावश्यक खर्चों पर काबू रखें। अब बात करते हैं लव लाइफ की। परिवार से जुड़ी जिम्मेदारियों को समय पर निभाने से संतुष्टि का अनुभव होगा। प्रेम संबंधों में मधुरता बनी रहेगी, लेकिन अपने काम के प्रति अत्यधिक प्रतिबद्धता आपको अपने साथी से दूर ले जा सकती है। इसमें आपकी गलती नहीं है, लेकिन अपनी भावना को उचित तरीके से अपने साथी के समक्ष प्रकट करें जो आपके दिल में है। आपका साथी आपसे प्यार और ध्यान की अपेक्षा करता है। जो जुनून और दीवानगी आपके प्यार में से गायब हो गई थी, वह आपके रिश्ते में फिर से अंकुरित होगी।
अपने साथी को अपने प्यार की गहराइयों से अवगत कराइए और उस पर विश्वास करें, क्योंकि विश्वास की नींव पर ही रोमांस और प्रेम का रिश्ता विकसित होता है। बीमार होने की संभावना हो सकती है, इसलिए अपना ख्याल रखें। आपको ऐसा लग सकता है कि आपके जीवन में प्यार की कमी है, लेकिन यह स्थिति अस्थायी हो सकती है, जिसके कारण आप अकेला महसूस कर सकते हैं। लेकिन हमेशा अपने दिल की सुने और ऐसे ही जीवन में आगे बढ़ें। अपनी भावनाओं को अपने साथी के साथ जरूर बांटें और उसे समझने की कोशिश करें। अगर आप सिंगल हैं तो परफेक्ट पार्टनर आपका इंतजार कर रहा है। अब बात करते हैं करियर की। आज किसी ऊर्जा आय या धन लाभ की संभावना है, जिसका उपयोग आप अपनी दैनिक जरूरतों को पूरा करने में कर सकते हैं। कार्यस्थल पर आपके प्रदर्शन के कारण आपको सम्मान और प्रशंसा मिलेगी। सफर में गड़बड़ी या बीमारी आपको उदासीन महसूस करा सकती है, इसलिए सावधान रहें। आज वह चीजें आपको आकर्षित कर रही हैं जिन्हें आपने लंबे समय से नजरअंदाज किया था। आप अपनी आंतरिक शक्ति के साथ आगे बढ़ रहे हैं। शांत रहना और आपकी यो योग्यता आपके प्लस पॉइंट है, जिनके सहारे आप असंभव को संभव बना सकती हैं। आज अपने दिल का मार्गदर्शन पाकर आप सही दिशा और विकल्पों का चुनाव करेंगे। आज का दिन आपका दृढ़ संकल्प और कठोर मेहनत रंग लाएगा। यह मेहनत आपके उच्च अधिकारियों को दिखेगी, जो आपके आगे बढ़ने के लिए एक माध्यम बनेगी। इस चीज में आपका भाग्य कम, जबकि आपकी मेहनत और लगन का ज्यादा हाथ होगा। यह समय आपके करियर की उड़ान का है और आपको यह सुनिश्चित करना है कि आप इस समय का पूरा सदुपयोग करें। बिजनेस में लेन देन करते समय बहुत सावधानी बरतें। इस दौरान किसी भी कागजात पर बिना पढ़े हस्ताक्षर न करें। इस समय कुछ नए प्रस्ताव मिल सकते हैं, लेकिन किसी भी व्यावसायिक निवेश से पहले अच्छे से सोच समझकर निर्णय लेना जरूरी है। अब बात करते हैं सेहत की। आज के दिन अपने स्वास्थ्य में सुधार लाने और अपनी सेहत के लिए कोई दृढ़ संकल्प वाला कदम उठाने में वक्त बिताएं। आप शारीरिक एक्सरसाइज वाली कोई क्लास ज्वाइन कर सकते हैं या कोई नई डाइट शुरू कर सकते हैं। यह भी तय है कि आप चाहे जो सोचे उस पर आसानी से चल पाएंगे। मानसिक सेहत के लिए भी आप सांस की एक्सरसाइज और योग आदि कर सकते हैं। स्वास्थ्य संबंधित परेशानियां आज कम होंगी और आप इससे काफी हद तक आराम महसूस करेंगे। आज का दिन आपके लिए कई महत्वपूर्ण फैसलों के लिए शुभ हो सकता है। यदि आप बीमा लेने का सोच रहे हैं तो आज का समय आपके लिए अच्छा है, खासकर यदि आपकी राशि में आर्थिक लाभ के संकेत हो।
ऋण लेने का विचार कर रहे हैं तो आज का दिन आपके लिए उपयुक्त रहेगा। इसके अलावा यदि आप क्रेडिट कार्ड के लिए आवेदन करना चाहते हैं तो ग्रहों का समर्थन मिलेगा। रियल एस्टेट में निवेश करने के लिए भी यह समय सही है, आपकी राशि इसे लाभकारी बनाएगी। यदि आप ऑनलाइन पैसे कमाने के तरीकों पर विचार कर रहे हैं तो आज आपको सफलता मिल सकती है। निवेश करने का यह समय अनुकूल है, खासकर क्रिप्टोकरेंसी और शेयर बाजार में। डिजिटल मार्केटिंग के क्षेत्र में आज सफलता प्राप्त हो सकती है, तो इस दिशा में कदम बढ़ाएं। यदि आप वेब विकास में आगे बढ़ना चाहते हैं तो आज का दिन आपके लिए अनुकूल रहेगा। व्यवसाय विचार और नई योजनाएं बनाने के लिए भी यह शुभ समय है। यदि आपकी वित्तीय योजना अभी तैयार नहीं हुई है तो आज इसे साकार करने का उत्तम अवसर है। ऑनलाइन शिक्षा के लिए भी यह दिन अच्छा है, विशेष रूप से आपकी राशि के हिसाब से। अगर आप स्वास्थ्य बीमा पर विचार कर रहे हैं तो यह दिन उसके लिए भी उपयुक्त रहेगा। प्रौद्योगिकी समीक्षा में आज आपकी सोच बहुत आगे जा सकती है, तो इस पर ध्यान दें। सॉफ्टवेयर ट्यूटोरियल के क्षेत्र में भी सफलता का योग बन रहा है, इसलिए अपनी योजनाओं को आज साकार करें। यदि आप एसईओ के बारे में सोच रहे हैं तो ग्रहों का साथ मिलेगा। आत्मसुधार के उपायों को आज अपनाएं, क्योंकि इस दिन आपको सकारात्मक परिणाम मिल सकते हैं। ऑटोमोटिव समीक्षा और लग्जरी सामान में निवेश करने का समय भी आपके लिए शुभ है। इस दिन का सही उपयोग करें और अपने राशिफल के अनुसार फैसले लें। आज का उपाय, आज आप हनुमान जी के मंदिर में लाल फूल अर्पित करने से विघ्न दूर होंगे और शक्ति प्राप्त होगी। यह उपाय सफलता और सुरक्षा के लिए अच्छा माना जाता है। हनुमान चालीसा का पाठ करना भी बहुत प्रभावशाली होता है। यह उपाय नकारात्मकता को दूर करने, भाग्य में सुधार और शत्रुओं से रक्षा करने के लिए किया जाता है। जीवन में हमेशा सकारात्मक सोच के साथ आगे बढ़ें और आपका दिन शुभ हो।